नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे New Zealand Zero COVID Strategy के बारे में। देखिए, आप सबको एक चीज़ पता होगा, न्यूजीलैंड एक ऐसा कंट्री है जहां कोरोना वायरस की इंपैक्ट इतना ज़्यादा नहीं हुआ था। न्यूजीलैंड में लास्ट फरवरी में एक कोरोना पॉजिटिव केस रिपोर्ट हुआ था। फरवरी से लेके अब तक कोई कोविड पॉजिटिव केस रिपोर्ट नहीं हुआ था न्यूजीलैंड में, because of strict lockdowns and restrictions. देखिए, न्यूजीलैंड में जो कोविड स्ट्रैटेजी है, मतलब कोरोना वायरस को टैकल करने का जो स्ट्रैटेजी है, इसको Zero COVID Strategy बोलते हैं। मतलब जब तक एक भी कोरोना केस रिपोर्ट नहीं होगा तब तक ऐसे रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे, ऐसे लॉकडाउन्स लगाएंगे, लोगों को बाहर ही नहीं निकलने देंगे, 100% ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस लगाएंगे और पूरे वायरस को एलिमिनेट करेंगे। Zero COVID Strategy इसको बोलते हैं। पर देखिए, आपको पता है इस तरह की स्ट्रैटेजी दूसरे कंट्रीज में पॉसिबल नहीं है, स्पेशली इंडिया जैसे डेंसली पॉपुलेटेड कंट्रीज में अगर इस तरह की स्ट्रिंजेंट लॉकडाउन लगाएंगे, भले हम कोरोना वायरस को तो टैकल कर पाएंगे, पर हमारी इकोनॉमी पूरी डाउन हो जाएगा, लोगों के पास पैसे नहीं रहेंगे और गवर्नमेंट भी लोगों को एक हद से ज़्यादा पैसे भी नहीं सक-, दे सकता, जैसे न्यूजीलैंड दे रहा है, है कि नहीं। आप देखिए, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम न्यूजीलैंड की Zero COVID Strategy के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ-साथ न्यूजीलैंड पीएम को इस Zero COVID Strategy की वजह से काफी क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ा है। तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के थ्रू। शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले ये Zero COVID Strategy होता क्या है। It aims to drive down the number of COVID-19 cases to manageable levels by imposing strict lockdowns. देखिए, स्ट्रिक्ट लॉकडाउन मतलब ये होता है दोस्तों, किसी को अपने घर से बाहर निकलने ही नहीं देंगे। अगर निकलना भी है तो ओनली फॉर इमरजेंसी पर्पसेस। अगर कोई इमरजेंसी पर्पस के लिए घर से बाहर निकला भी, उनके ऊपर पुलिस का स्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग भी होगा। वैसे हमारे देश में भी इस तरह की लॉकडाउन इंपोज किए थे, पर लोगों की इतनी इमरजेंसीज आए लॉकडाउन के टाइम पर कि वो अपने आप को रोक ही नहीं पाया। इसी वजह से अभी भी इंडिया में कोरोना वायरस पैंडेमिक इतने अच्छी तरीके से हम टैकल नहीं कर पा रहा है। देखिए, न्यूजीलैंड में ऐसे नहीं हुआ था। लॉकडाउन मतलब स्ट्रिक्ट लॉकडाउन। उन्होंने अपना बॉर्डर भी क्लोज कर लिया एंड ट्रैवल बैन्स भी इंपोज किए। मतलब बॉर्डर छोड़ के कोई बाहर भी नहीं जा सकता, उधर से अंदर भी नहीं आ सकता। और ट्रैवल बैन तो लगा दिया, दूसरे कोई कंट्री से न्यूजीलैंड में आना ही नामुमकिन हो गया। अगर कोई इमरजेंसी पर्पस के लिए कोई विजिट करना चाह भी रहा है, उनको अपने खर्चे पे 2 हफ्ते का स्ट्रिक्ट क्वारंटाइन में भी रहना था। तो इसी तरह Zero COVID Strategy use करके इन्होंने कोविड एलिमिनेशन या ज़ीरो कोविड प्लान को सक्सेसफुल बना दिया। मैंने आपको बोला ना, फरवरी से कोई भी corona virus positive case New Zealand में रिपोर्ट नहीं हुआ था।
ऐसे एक सिमिलर स्ट्रैटेजी नेबरिंग ऑस्ट्रेलिया में भी उन्होंने अडॉप्ट किए थे, where the government try to stamp out outbreaks down to the last case at any cost. देखिए बेसिकली जीरो कोविड स्ट्रैटेजी मतलब क्या है, ऐसे लॉकडाउन एंड रेस्ट्रिक्शंस लगाएंगे जब तक कोरोना वायरस केस जीरो हो जाएंगे। समझ गए ना आप? देखिए Australia, New Zealand, several other Asia Pacific countries immediately close their borders and set up quarantine hotels when cases started to rise. ठीक है, apart from New Zealand, Hong Kong too has stuck to a zero covid strategy. तो कई सारे कंट्रीज आप देख सकते हो, जितने कंट्रीज इस तरह की जीरो कोविड स्ट्रैटेजी, स्ट्रैटेजी अपनाया है वो सब हाईली डेवलप्ड कंट्रीज है, ये लोग कर भी सकते हैं। इंडिया जैसे कंट्री में ये मुमकिन है क्या? नहीं मुमकिन है दोस्तों। कितने दिन तक लोगों को घर के अंदर रखेंगे आप? वो पॉसिबल नहीं। एक तो डेंसली पॉपुलेटेड है और लोगों के पास इनकम भी तो नहीं है, पैसे कहाँ हैं, खाना भी तो खाना है। पर इन कंट्रीज में क्या होता है, गवर्नमेंट की तरफ से लोगों को पैसे भी देते हैं। वैसे लोगों को पैसे की जरूरत नहीं होती क्योंकि वो डेवलप कंट्री है, जो लोग हैं इनका जो परचेसिंग पावर है या पर कैपिटा इनकम है वो सब ज़्यादा है। तो इन कंट्रीज इस तरह की स्ट्रैटेजीज अपना भी सकता है। तो हम इधर न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड ये जो जीरो कोविड स्ट्रैटेजी में सक्सेसफुल रहा था। तो दोस्तों अब हुआ क्या है, मैंने आपको ये बताया था फरवरी से लेके अब तक न्यूजीलैंड में कोई कोविड पॉजिटिव केसेस रिपोर्ट नहीं हुआ था, क्योंकि इनकी जो जीरो कोविड स्ट्रैटेजी है इसकी वजह से। पर रिसेंटली अगस्त 17 को और एक केस रिपोर्ट हुआ न्यूजीलैंड में। तो New Zealand prime minister Jacinda Ardern ने क्या किया, अगेन लेवल 4 लॉकडाउन इंपोज कर लिया। मतलब कोई अपने घर से बाहर नहीं निकलेंगे, वही ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस, बॉर्डर क्रॉसिंग्स बंद करना, ये सारे कर लिया। ठीक है, उनका जस्टिफिकेशन ये है, this is for getting delta under control and reopen fully and safely. मतलब न्यूजीलैंड की स्ट्रैटेजी वही है दोस्तों। मतलब जब कोई कोरोना वायरस केसेस रिपोर्ट हो जाता है वो ऐसे लॉकडाउन लगा देते हैं, लोगों को बाहर ही नहीं निकलने देते, मतलब वायरस को स्प्रेड होने का कोई चांस नहीं देते हैं। समझ गए आप? देखिए cases have been showing signs of dropping over the last few days. तो हमेशा की तरह इनकी ये जो पॉलिसी, इसकी वजह से जब भी कोई केसेस रिपोर्ट होता है वो ज्यादा स्प्रेड नहीं होता है, मल्टीप्लाई नहीं होता है और केसेस जो है धीरे-धीरे कम होकर पूरा एलिमिनेट हो जाता है। पर इससे प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तो है, आप एक्सपेक्ट कर सकते हो दोस्तों, कंट्रीज टूरिज्म इंडस्ट्री। इस तरह की स्ट्रिक्ट रेगुलेशंस या ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस लगाने से क्या होगा, कंट्री की जो टूरिज्म इंडस्ट्री है, one of the largest industry है न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड को सबसे ज्यादा इनकम भी ये टूरिज्म इंडस्ट्री से मिलता है। It has been hit hard, overseas visitor arrival slip by more than 98%। आप इतना ज्यादा ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस लगाओगे तो ऑब्वियस ही बात है जो ओवरसीज अराइवल है विजिटर्स का, जो टूरिस्ट है उनका अराइवल पूरा बंद ही हो गया, 98% बंद हो गया। ठीक है, अगर पिछले साल से आप कंपेयर करोगे। Despite the hurdles public support remains with the government. ये खास बात है दोस्तों। देखिए इतना ज्यादा हर्डल्स है, लोगों को बाहर नहीं निकल पा रहा है, काम करने के लिए बाहर नहीं जा पा रहा है, तब भी एक सर्वे हुआ था एक पब्लिक पोलिंग कंपनी की तरफ से, इन्होंने ये बोला 84% सपोर्ट्स आर्डेन्स लॉकडाउन पॉलिसी। पीएम को 84% लोग सपोर्ट करते हैं, मतलब पीएम जिस तरह की लॉकडाउन लगा देते हैं, इंपोज करते हैं, उसको सपोर्ट है पूरा सिटीजन्स की तरफ से। पर देखिए एक बात आपको सोचना पड़ेगा, इंडिया जैसे कंट्री में इस तरह की लॉकडाउन पॉलिसी क्या पॉसिबल है? नहीं है दोस्तों, क्योंकि इंडिया ना कि इतना रिच कंट्री है, ना हमारी पर कैपिटा इनकम इतना ज़्यादा है। इंडिया पॉपुलेशन में मैक्सिमम लोग जो है हैंड टू माउथ है, हैंड टू माउथ इनकम है इनका। हैंड टू माउथ मतलब क्या होता है, जो रोजी की कमाई है, रोज की जो कमाई है वही खर्च करके खाना खाना है या सामान खरीदना है। एक दिन काम पे नहीं जाएंगे मुश्किल हो जाएगा। और गवर्नमेंट के पास भी इतने पैसे नहीं है कि हर सिटीजन को फ्री में कुछ पैसे दे दे। हाँ, भले वो दे पाएगा एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, पर दो तीन महीने के लिए गवर्नमेंट सपोर्ट पॉसिबल नहीं है इंडिया में। ये हिस्ट्री ने प्रूव किया ऑलरेडी, है कि नहीं? इतने दिनों में गवर्नमेंट की तरफ से इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं था। हाँ, वो कुछ फूड किट वगैरह दिए थे, पर वो भी कितने दिन तक, गवर्नमेंट भी सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। पर न्यूजीलैंड जैसे कंट्री में वो पॉसिबल है, क्योंकि न्यूजीलैंड गवर्नमेंट के पास पैसे हैं और लोगों की जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो भी ज़्यादा है। न्यूजीलैंड चाहे तो लोगों के अकाउंट में पैसे भी फ्री में दे सकता है। अब देखिए, the main reason for not switching to a more sustainable strategy is because the country's vaccination drive. देखिए न्यूजीलैंड पीएम से जब ये पूछा आप इतनी स्ट्रिक्ट लॉकडाउन्स क्यों लेके आते हो, थोड़ा सा सस्टेनेबल स्ट्रैटेजी लेके आओ ना, थोड़ा सा आप कर सकते हो क्योंकि इतना पॉपुलेशन भी नहीं है। आप जैसे आपकी जीरो कोविड स्ट्रैटेजी से आप कोरोना केसेस को डाउन करते हो, रिड्यूस करते हो, थोड़ा सा और लिबरल पॉलिसी से भी आप ये काम कर सकते हो, क्यों नहीं करते हो? उनका कहना यह है कंट्रीज वैक्सीनेशन ड्राइव उतना पेस में नहीं जा, जा रहा है, स्लो मैनर में जा रहा है। देखिए केवल 26.7% फुल्ली वैक्सीनेट हुआ है अब न्यूजीलैंड में। तो इनका कहना यह है, जो भी है दोस्तों, जैसे भी स्ट्रैटेजी है, न्यूजीलैंड ने पूरे दुनिया को दिखाया है कि कैसे इस तरह के वायरस को टैकल करना है। आप दोस्तों why countries hard to change their strategies. देखिए न्यूजीलैंड का जो जीरो कोविड स्ट्रैटेजी है उसके बारे में मैंने आपको बताया, और न्यूजीलैंड पीएम का जो जस्टिफिकेशन है वो भी बताया। और खास बात यह है कि सिटीजन्स का पूरा सपोर्ट है अपने पीएम के साथ, पीएम की जो लॉकडाउन पॉलिसी है इसके साथ, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर दूसरे जो कंट्रीज हैं, आई मीन जो डेवलप कंट्रीज हैं, like United Kingdom, France, Singapore, ये सब कंट्रीज का क्या हाल है? इन सब कंट्रीज में एक टाइम पे कोरोना वायरस सबसे ज्यादा रिपोर्ट हो रहा था और डेली बेसिस पे कहीं ज्यादा डेथ भी रिपोर्ट हो रहा था। वो उनका क्या हाल है अब? United Kingdom gave most of its faith in vaccination. देखिए यूनाइटेड किंगडम का यह है कि वो वैक्सीनेशन के ऊपर पूरा भरोसा कर रहा है, lifting almost all pandemic restrictions. पूरे जो पैंडेमिक रेस्ट्रिक्शंस था पहले का वो पूरे उन्होंने लिफ्ट किया, और even allowing fully vaccinated people from US and European Union. देखिए यूके गवर्नमेंट अभी क्या किया है, एक लिस्ट बनाया कंट्रीज का, जिन कंट्रीज में कोरोना वायरस का प्रॉब्लम ज्यादा है, जैसे इंडिया है, इंडिया से अगर कोई यूके में जाते हैं तो उनको स्ट्रिक्ट क्वारंटाइन में जाना पड़ेगा एक हफ्ते का कोई एक होटल में।
अब मेरा एक दोस्त ने मुझे बोला था, यूके में वो गया था तो उनको एक हफ्ते के लिए होटल में रहना पड़ा क्वारंटाइन में, और 3 लाख का खर्चा था। पर कुछ कंट्रीज है, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स है, यूरोपियन यूनियन का कुछ कंट्रीज है, उधर से अगर यूके में जाना है तो कोई क्वारंटाइन नहीं है। ठीक है, तो यूके गवर्नमेंट का एक पॉलिसी है, कंट्रीज का लिस्ट बना रखा है। अब देखिए, countries also deploying rapid antigen home testing which allows people to ascertain their own risk. अब वो रैपिड एंटीजन किट हर फैमिलीज में बांट रहा है, मतलब घर में बैठे बैठे अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, कोई सिम्टम्स दिखा रहा है तो चेक कीजिए, इसके बाद बाहर निकलिए, ये भी सही है। फ्रांस का क्या हाल है? It has taken a step towards returning to normalcy, issue health passes. France में भी वैक्सीनेशन हो रहा है अच्छी तरह, और उधर हेल्थ पासेस इशू करना शुरू कर लिया उन्होंने कि जितने भी वैक्सीनेटेड लोग हैं उनको हेल्थ पासेस इशू करेंगे, तब जाके वो रेस्टोरेंट्स, बार्स, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वगैरह यूज कर सकता है। अब सिंगापुर का क्या हाल है? They announced it, it was easing out its COVID zero elimination stance. पहले सिंगापुर का ये हाल था कि वो जीरो कोविड स्ट्रैटेजी मेंटेन कर रहा था, जैसे न्यूजीलैंड कर रहा था, पर सिंगापुर को अब ये पता चल गया ये पॉसिबल नहीं है। So they are moving towards a new normal where the virus is seen as an endemic problem. Singapore ये समझ गया ये वायरस पूरी तरह जाएगा नहीं, तो ये वायरस को एज एन एंडेमिक एक्सेप्ट किया है। एंडेमिक का मतलब क्या होता है? देखिए, जब एक डिसीज या वायरस एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में कॉन्स्टेंटली मेंटेन होता है, मतलब 100% एलिमिनेट नहीं होगा, कभी ना कभी कहीं ना कहीं एक एक केसेस आते रहेंगे, फिर वो नेगेटिव हो जाएंगे, इसी तरह इसी को एंडेमिक बोलते हैं। तो सिंगापुर ने ऑलरेडी इस वायरस को as an endemic problem accept किया है। ऑस्ट्रेलिया का क्या हाल है, जहां रिकॉर्ड सर्ज हुआ कोविड केसेस का बिकॉज ऑफ डेल्टा वेरिएंट। उधर के लीडर्स का कहना यह है, they are accepting that the country will have to learn how to live with the virus. ये जो ऑस्ट्रेलियन लीडर्स का स्टैंड है दोस्तों, how to live with the virus, this is very important. Maximum countries का स्टैंड यही होने वाला है। ठीक है, मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि हम पूरा खुला घूमेंगे, कोई मास्क नहीं है, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है, ऐसा नहीं है। हमें कोरोना वायरस को हमारा पार्ट ऑफ द लाइफ समझना पड़ेगा। हमें केयरफुली मास्क लगा के, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके, हाथ को अच्छी तरह सैनिटाइज करके हमें धीरे-धीरे आगे बढ़ना ही पड़ेगा। तो दैट्स एंड ऑफ इट दोस्तों, ये वीडियो मैं इधर फिनिश कर रहा हूँ। आई होप आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.